नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम 2024 के पहले आईपीओ के बारे में देखने वाले हैं, जो 2024 का पहला आईपीओ अभी लॉन्च हो रहा है, जिसके अंदर अगर आप अपना सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, आप आईपीओ परचेज करना चाहते हैं पब्लिक ऑफरिंग के तौर पे, तो 1 जनवरी से लेकर के 11 जनवरी के बीच में आप इसके अंदर परचेज कर सकते हैं। इस बीच में अप्लाई करने के लिए ये आईपीओ ओपन रहेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर इस आईपीओ के बाकी के पूरी डिटेल्स के लिए आज हम जानकारी के लिए देखने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर इसके पहले आप अभी नए हैं इस चैनल पर तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन दबा दें, ताकि नेक्स्ट वीडियो जो इस चैनल पर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में आए। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम Jyoti CNC automation के आईपीओ के बारे में देखने वाले हैं और 2024 का ये शेयर मार्केट का पहला आईपीओ लॉन्च हो रहा है, जिसके अंदर कंपनी की जो प्लानिंग है 1000 करोड़ रुपए जुटाने के लिए आईपीओ के माध्यम से।
इस कंपनी
तो अगर जिस किसी को भी रिटेल निवेशक हैं और आईपीओ के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इसके अंदर आप 9 जनवरी से 11 जनवरी के बीच में आप बोली लगा सकते हैं।
एक जनवरी।
16 जनवरी को बीएसई और एनएसई के अंदर इस कंपनी के आईपीओ की लिस्टिंग होने वाली है। और इस वीडियो में आज हम ये भी देखने वाले हैं कि अगर आप इस आईपीओ के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो लगभग आपको कितने रुपए में मिनिमम और अपर साइड में इस आईपीओ के अंदर शेयर्स परचेस करने का मौका मिलने वाला है। तो दोस्तों, उससे पहले हम ये देखते हैं कि अगर हम Jyoti CNC automation limited के अंदर आईपीओ में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो क्या इनकी डेट है, किस तरीके से ये अभी ऑफर कर रहे हैं। आईपीओ ओपनिंग की जो डेट है 9 जनवरी से लेकर के और आईपीओ क्लोजिंग की डेट 11 जनवरी की है, यानी कि 9 से लेकर के 11 जनवरी के बीच में आप आईपीओ में अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जो शेयर्स अलॉटमेंट की डेट है वो 12 जनवरी की है। 12 जनवरी की कंपनी शेयर्स अलॉटमेंट करेगी और 15 तारीख को अगर किसी ने आईपीओ के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट किया और उसको शेयर्स अलॉटमेंट नहीं हुए हैं तो 15 तारीख को वो पैसा रिफंड करना स्टार्ट कर देंगे। 15 को उनका रिफंड हो जाएगा। डीमेट अकाउंट्स में शेयर्स को क्रेडिट जो रहेगा वो 15 तारीख को ही जिनको ऑफर हुआ है उन्हें क्रेडिट हो जाएंगे। और इसके बाद में लिस्टिंग की बारी आती है तो शेयर मार्केट में जो लिस्टिंग है वो 16 जनवरी को इसकी डेट है।
इस शेयर्स के 16 जनवरी को लिस्टिंग हो जाएगी। अभी हम बात कर रहे थे कि अगर हम इस आईपीओ के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कितने शेयर्स एक अलॉटमेंट के अंदर रहेंगे और उनकी लोअर प्राइस क्या होगी और अपर साइड प्राइस क्या होगा, ये देखते हैं। तो अगर हम जो भी रिटेल निवेशक हैं मिनिमम एक अलॉटमेंट लेना चाहते हैं तो 45 शेयर्स का एक अलॉटमेंट होगा और इसके जो प्राइस बैंड है आईपीओ का तीन सौ पंद्रह रुपये लोअर साइड और तीन सौ इकतीस रुपये अपर साइड का share price है। अगर हम तीन सौ इकतीस रुपये के हिसाब से एक लॉट लेते हैं 45 शेयर्स का, तो वहाँ पर चौदह हजार आठ सौ पंचानवे रुपये का आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। अगर आप अधिकतम अलॉटमेंट लेना चाहते हैं तो तेरह लॉट आप ले सकते हैं, जिसके अंदर की पाँच सौ पिचासी शेयर्स आपको मिलेंगे। अब ये पाँच सौ पिचासी शेयर्स को अगर आप काउंट करेंगे तो इनका तीन सौ इकतीस रुपये के हिसाब से एक लाख तिरानवे हजार छः सौ पैंतीस रुपये का आपका इन्वेस्टमेंट होगा। तो अगर आप इस आईपीओ के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो 45 शेयर्स आपको मिलेंगे एक अलॉटमेंट के अंदर। मैक्सिमम आप अलॉटमेंट लेना चाहते हैं तो तेरह अलॉटमेंट ले सकते हैं। तो वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो पाँच सौ पिचासी शेयर्स आपको मिल सकते हैं। हायर साइड इसके जो शेयर्स के प्राइस हैं तीन सौ इकतीस रुपये प्रति शेयर्स के हिसाब से इसके रेट डिसाइड किए हैं कंपनी ने। दोस्तों, ये शेयर्स को अभी जो आईपीओ लॉन्च कर रही कंपनी, कंपनी का जो टारगेट है एक हज़ार करोड़ रुपए का फ्रेश शेयर अलॉटमेंट करके और उससे इनकम जनरेट करने का है। तो यहाँ पर कंपनी एक हज़ार करोड़ रुपए इकट्ठा करने के लिए, जिसके लिए कंपनी तीन करोड़ दो लाख ग्यारह हजार चार सौ अस्सी शेयर्स जारी कर रही है, जो प्रमोटर और निवेशक के लिए होंगे जो इन्हें परचेज कर सकते हैं। अगर इसके इन्वेस्टमेंट पर मिलने वाले रिटर्न्स की बात करें तो 20.24% तक का रिटर्न्स यहाँ पर मिल सकता है, क्योंकि लिस्टिंग होने के पहले ही कंपनी ने ग्रे मार्केट में 20.24% यानी कि प्रति शेयर सिक्सटी सेवन रुपीस का आपको प्रॉफिट देने के लिए अभी ट्रेंड कर रहा है। तो यहाँ पर अगर इसके जो अपर प्राइस बैंड है तीन सौ इकतीस रुपए के हिसाब से और इसकी लिस्टिंग होने का जो अनुमान है तीन सौ अट्ठानवे रुपए यानी कि अप्रॉक्स चार सौ रुपए के बीच में लिस्टिंग होने के अनुमान है। तो अगर आप तीन सौ इकतीस रुपए में इसके अपर साइड प्राइस पे शेयर्स आईपीओ के अंदर लेते हैं और लिस्टिंग में ही आपको अगर चार सौ रुपये के लगभग शेयर्स लिस्टिंग होती है तो कम से कम सिक्सटी सेवन रुपीज़ के आपको प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी का दोस्तों आप अपने स्वच्छा अनुसार, अपनी प्लानिंग के अकॉर्डिंग, आपके सूझबूझ के अनुसार इस आईपीओ के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और ये अभी 2024 का पहला आईपीओ लॉन्च हो रहा है। बाकी दोस्तों आगे भी इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए अगर आप अभी चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो इस चैनल पर अपलोड हो उसका भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में आए। धन्यवाद।